Welcome back नाजरीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जुर्म जितना भी बड़ा क्यों ना हो, सच और कानून के आगे बहुत ही छोटा लगता है, बहुत छोटा सा लगता है, क्योंकि कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो जुर्म के ताकुब में ट्वेंटी फोर बाई सेवन लगे रहते हैं। इसी तरह से हमारा Safe Cities Authority का महकमा भी जराइम की रोकथाम के लिए दिन रात गामजन है। हमारा वन फाइव का ट्रैकिंग सिस्टम है, हमारा लाइव ट्रैकिंग सिस्टम है। ये ट्रैकिंग सिस्टम आए रोज़ कोई ना कोई जुर्म जराइम से भरी हुई चीज़, कोई जुर्म जहां हो रहा हो उसको ट्रैक करता है अपने बेहतरीन टेक्नोलॉजी की मदद से। तो इसी हवाले से एक बहुत ही बेहतरीन काविश और बेहतरीन स्टोरी हमारे यहाँ पे ट्रैक की गई है और उसी रोज़ाना की बुनियाद पे चीज़ें, बहुत सी स्टोरीज ट्रैक होती हैं, लेकिन एक ख़ास मखसूस स्टोरी है, यह हम अपने नाजरीन से ये शेयर करना चाहेंगे।
रोज़ाना की बुनियाद पे ऐसी बहुत सी स्टोरीज जो है वो ट्रैक होती हैं। बिल्कुल।
और इसी हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है हबीबुल्लाह हाशमी साहब को। ये D S P operation safe city हैं, इन्हें प्रोग्राम में सलाम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir.
वालेकुम अस्सलाम ज़ुबैर, thank you.
अस्सलाम वालेकुम Sir.
अस्सलाम तेरा
सर बहुत बहुत welcome आपको और thank you so much आपने हमें टाइम दिया।
Sir first of all
और ज़ाहिर है Safe Cities Authority का काम ऐसा होता है जो हर वक्त आप लोग बहुत मसरूफ़ होते हैं।
जी, thank you.
सर जिस तरह से ज़ुबैर ने जिक्र किया कि हमारी LawEnforcement agencies और स्पेशली जो Safe Cities Authority है क्राइम पे बड़ी एक कड़ी नज़र रखे हुए है।
Of course basic काम है
बिल्कुल, तो आप बताएं कि किस तरह से ये ये सारा काम कैसे होता है, किस तरह से ये ट्रैकिंग की जाती है, जो ऑफिसर्स ट्रैक करते हैं, थोड़ा सा प्रोसीजर बताएं हमारे नाज़रीन इस हवाले से जानना चाहेंगे।
जी तेरा। वैसे तो ये बहुत, इसमें काफ़ी काम होते हैं, यानी अगर हम एक प्रोग्राम में तो हम इसको एलेबोरेट नहीं कर सकते कि SafeCity में क्या क्या होता है, कुछ चीज़ें शायद लाइव बतानी मुनासिब भी ना हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं आपको वैसे जनरली फॉर आम शहरी के लिए कि हम कैसे काम करते हैं और हम उनकी कैसे हेल्प करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। हम एक लाइव ट्रैकिंग कर रहे होते हैं, लाइव मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं। हमारे कैमरे ऑन होते हैं, आठ हज़ार प्लस कैमरे हैं, हम मुसलसल देख रहे होते हैं। हमारे ट्रेंड स्टाफ है, P C Os, virtual police officer हैं, जो मुसलसल देख रहे होते हैं, रोड्स को चेक कर रहे होते हैं, कोई सस्पिशियस हरकत है, कोई इंसिडेंट हो जाता है, कुछ एक्सीडेंट हो जाता है, कुछ होता है, एक वो करते रहते हैं। एक दूसरा इसमें बड़ी जो सबसे अहम चीज़ है, अगर आप कॉल करते हैं वन फाइव पे, एक जो पिछले दिनों सी एम साहब ने इफ्तिताह भी किया पैनिक बटन का, इसके अलावा आप कॉल करते हैं और हम आपको आपकी लोकेशन सर्च कर लेते हैं और वहाँ अगर कोई SafeCity का कैमरा है तो हम आपको आप पे कैमरा फिक्स कर देते हैं, आपको लाइव ले लेते हैं। बाज़ औक़ात बता भी देते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, बाज़ औक़ात नहीं भी बताते।
ठीक है,
लेकिन अगर आपको कोई रिस्क रिस्क है, कोई इशू है जिसमें कोई ख़ातून है, कोई परेशान हो रहे बच्चे, हम उनको बता भी देते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, आप परेशान ना हो, आपने इस रंग के कपड़े पहने हुए हैं, आप पोल के साइड पे खड़े हो, तो बड़े हैरान होते हैं कि अच्छा आप हमें देख रहे हैं।
एक सेटिस्फेक्शन होती है, एक तसल्ली हो जाती है आपको।
तो हाँ, बिल्कुल सेटिस्फेक्शन होती है, एहसास तहफ़्फ़ुज़ होता है।
ठीक है।
हम उनको बताते हैं कि हम आपको देख रहे हैं, आप सुकून से रहें, आप इधर होकर खड़े हो जाओ।
हम्म
और अक्सर चौक में पुलिस वाला होता है या कोई और महफूज जगह होती है, कोई ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर होता है या इवन के कोई शॉप वाला बैठा होता है, तो हम उसको कहते हैं कि आप यहाँ पे खड़े हो जाओ, अभी पुलिस आपके पास आ जाती है और हम फील्ड स्टाफ को उनके पास भिजवा देते हैं।
तो ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर मौजूद होते हैं। सही।
यानी ये रूटीन में होता रहता है और इससे बहुत बड़ी हेल्प मिलती है, ख़ुसूसन ख़वातीन को, बच्चों को और हमारे सोसाइटी के जो कमज़ोर अफराद हैं उनको, वल्नरेबल।
वल्नरेबल सोसाइटी है हमारे, बिल्कुल।
चलो आज मैं आपको जो है ना स्टोरी भी इसी तरह एक बुज़ुर्ग की सुनाऊंगा जी।
Sir इसी सर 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 स्टोरी पे जाने से पहले एक मेरा सवाल ये है कि एक होती है वन फाइव कॉल कि किसी को भी इमरजेंसी उसने वन फाइव पे कॉल की है।
जी
सर एक होती है लाइव ट्रैकिंग।
LiveCrimeTracking.
Sir इन दो चीज़ों में डिफरेंस बता दें कि वन फाइव कॉल के बाद भी ट्रैकिंग होती है, जो अभी बात की आपने वर्चुअल पुलिस ऑफिसर ट्रैक करते हैं, और एक वो नॉर्मली भी ट्रैक कर रहे होते हैं। सर इसमें ज़रा डिफरेंस बता दें।
ज़ुबैर, दोनों चीज़ें हैं। हम रश वाली जगहों पे जहाँ पे क्राइम होते हैं, जहाँ पे कुछ इंसिडेंट होते हैं, क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी होता है, जैसे छीना झपटी है, मोबाइल छीन लेते हैं, कुछ भी होता है, कुछ हॉट स्पॉट एरिया, आपने प्रॉपर लफ्ज़
कुछ हॉट स्पॉट एरिया ना जहाँ पे क्राइम ज़्यादा होता है।
सेंसिटिव एरियाज।
बोल दिया, सेंसिटिव एरिया या हॉट स्पॉट जो है वो होते हैं, वहाँ हम लाइव ट्रैकिंग रूटीन में कर रहे होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स कर रहे होते हैं, शिफ्टों में काम चलता है और हम कर रहे होते हैं।
हम्म ठीक है, ठीक है, सही।
और जो दूसरी बात वन फाइव के बाद कॉल है, वो तो स्पेसिफिक जगह पे हम उस वक्त जाएंगे जहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम है या जहाँ पे आप कॉल करेंगे,
मतलब लाइव भी ट्रैकिंग चल रही है, देखा जा रहा है कोई कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है, और इसके साथ साथ जैसे जुबैर पूछ रहे थे आपसे कि कॉल अगर वन फाइव पे आती है तो भी फौरी तौर पे उसको ट्रैक उसका ट्रैकिंग स्टार्ट कर दी जाती है।
कर ली जाती है, बहुत सारी जगहों पे कर ली जाती है, बहुत
हम्म
सर इसी हवा, इसी हवाले से कोई recent case safe cities authority के तवस्सुत से प्लेटफॉर्म से कोई ट्रैक हुआ हो सर, वो ज़रा नाज़रीन से शेयर करें।
सारी। जी ज़ुबैर तहरा ने बात की जो वल्नरेबल हमारी सोसाइटी की हैं, बुज़ुर्ग और बच्चे हमारे ये जो हैं बहुत काबिल एहतराम हैं, बहुत हाँ बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम है।
हम्म ट्रांसजेंडर्स हैं, बुजुर्ग हैं, बिल्कुल माजूर लोग हैं।
ट्रांसजेंडर की तो चलो आजकल मैं बात नहीं करता क्योंकि वो बहुत बड़ा सोशल मीडिया पे एक ये बात हो रही है, तो वो भी हैं नो डाउट।
हम्म हम्म
और बुज़ुर्ग हमारे हैं जिन्होंने जवानी पाकिस्तान के लिए सर्व की, जिन्होंने इस मुल्क के लिए काम किया, बुढ़ापे में आए हैं, उनका बहुत ज़्यादा हम पे हक है, हम सब पे हक है, सोसाइटी पे भी हक है और पुलिस पे भी हक है, स्टेट पे भी हक है। तो अभी चार मई को ज़ुबैर एक बुज़ुर्ग पाक पतन से बल्ला चौक एक जगह है जोहर टाउन में, ई ब्लाक में, वहाँ अपनी बेटी से मिलने आया, साजिदा उस बेटी का नाम था।
Right sir, right sir,
बुज़ुर्ग बाहर निकले हैं और जगह घर भूल गए, रास्ता भूल गए,
रास्ता भूल गए,
रास्ता भूल, राइट,
रास्ता भूल गए। हाँ, लकीली आठ बजे सुबह निकले हैं और दस बजे उस साजिदा नामी उसकी बेटी ने कॉल की, बहुत परेशान थी और उसने अपने बाप का हुलिया बताया कि इस तरह के कपड़े पहने हुए हैं, पाक पतन से मुझे मिलने आए हैं और घर से बाहर निकले हैं तो मुझे मिलने रहे। बहुत परेशान थे, पूरी फैमिली, उसके रिश्तेदार, बेटे बेटी जिसके पास आए तो सब बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो उसने अपनी पूरी जिम्मेदारी की, बेटी ने जो वो कर सकती थी, और अपने तौर पे यकीनन ढूंढ भी रहे होंगे। तो पाँच बजे एक वलीद जो है डॉल्फिन का स्टाफ का, उसने वन फाइव पे कॉल की कि ये जौहर टाउन में एक बुज़ुर्ग सत्तर पचहत्तर साल उनकी उम्र है, वो फिर रहे हैं, ज़हनी तौर पे बिल्कुल ठीक है, अपना नाम भी बता सकते हैं, सारा कुछ, इतना ही बताते हैं कि मैं पाक पतन से आया हूँ, यहाँ बेटी के पास आया हूँ, जगह का नहीं पता, मोहल्ला का नहीं पता, गली का नहीं पता, ब्लाक का नहीं पता, मकान नंबर का नहीं पता, रोड के नाम का नहीं पता, चौक का नहीं पता, कुछ पता नहीं है।
सही, जगह नहीं मालूम, राइट राइट
आया पाक पतन से, ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ठीक है। तो ये मैं इनको पकड़ के साइड पे लेके जा रहा हूँ कि कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, वो अब काफ़ी परेशान है और सड़क बार बार क्रॉस कर रहे हैं और हादसा ना हो जाए, घबराए हुए हैं, आपने सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया, घबराए हुए हैं और परेशान है।
ज़ाहिर घबराए हुए हैं,
तो हमारा जो स्टाफ है, पी सी ओ स्टाफ, उसने उसको लाइव ले लिया। जैसे मैंने आपको लाइव ट्रैकिंग की बात की कि आप उससे पोजीशन ले ली और सिस्टम से, और उसको डॉल्फिन वाले बंदे को जो हमारा कांस्टेबल है उसको लाइव ले लिया और कैमरे की मदद से कैमरे की मदद से कैमरा फिक्स फोकस किया और उसको लाइव किया और उसको monitor करते रहे लोकेशन की।
राइट, कैमरे की मदद से लाइव ले लिया उस लोकेशन में, ठीक हो गया,
देखें प्रोफेशनलिज्म, देखें SafeCities के लोगों को, मैं उनको सैल्यूट करता हूँ। उसने ये सोचा कि ये पचहत्तर साल उम्र है, बाबा निकला हुआ है, वो सुबह से वो भी कह रहा है कि मैं घर से निकला हूँ सुबह के टाइम और मुझे को कुछ पता नहीं चल रहा। तो उस पी सी ओ ने उसकी लास्ट एंड फाउंड हमारा एक सेक्शन है जिसमें अगर कोई बच्चा गुम हो जाए, कोई बुज़ुर्ग गुम हो जाए, कोई चीज़ गुम हो जाए, उसमें सर्च किया। वो जो सुबह आठ बजे ख़ातून ने कॉल की थी, वो शाम पाँच बजे उसने टैली करना शुरू किया तो बाबे के कपड़े, बाबे की उम्र, बाबे की फिज़ीक और पाक पतन से आना, वो सारे मिल गए, मैच हो
मैच हो गई दोनों कॉल्स।
रिकॉर्ड मैच हो गया आपस में, बिल्कुल।
गए, मेरी रिकॉर्ड मैच हो गया। उसने फौरी तौर पर साइदा को कॉल की वापस आए कि आपके पापा मिल गए हैं, फ़लाँ चौक में फ़लाँ डॉल्फिन का ये नंबर है और ये मौजूद है, हम उनको कहाँ पे पहुँचा। तो उस लड़की ने, उस बेटी ने अपने घर का पता बल्ला चौक ई ब्लाक जो टाउन बताया, तो हमारा डॉल्फिन स्टाफ उनको वहाँ पे ले गया। तो ये बहुत बड़ी हेल्प है। अभी चार दिन पहले की बात है, चार मई की बात है, तो मैंने कहा आपको मैं चार मई के हवाले से ये इसमें ये डेली ऐसे वाक़यात होते हैं।
रीसेंट इंसिडेंट है, बिल्कुल
SafeCities डेली ऐसे खिदमत करती है अपने शहरों की, डेली काम करते हैं।
ज़बरदस्त सर, ये बहुत ही एक अच्छी स्टोरी थी और इसका बताने का पर्पस भी ये था ताकि नाज़रीन को ये पता चल सके किस तरह से ट्वेंटी फोर बाय सेवन हमारे लोगों की हिफाजत के लिए काम हो रहा है, एक्टिविटी।
बिल्कुल बिल्कुल
जिस तरह से अभी सर जिक्र कर रहे थे कि आप मशकूक सरगर्मियों पर नज़र रखे हुए हैं, तो जैसे हमारा स्टाफ है, हमारे ऑफिसर्स हैं, कैसे उनको पता चलता है कि कोई एक्टिविटी है जो मशकूक है या नॉर्मल है? कि आम बंदे को तो नहीं समझ में आ सकता, तो इनकी इस हवाले से कोई ट्रेनिंग्स भी आप लोग करवाते हैं या इनकी ट्रेनिंग्स भी हुई हुई हैं?
तारा, ये बड़ा लंबा सब्जेक्ट है, बड़ी ट्रेनिंग होती है, प्रोफेशन, इसी को प्रोफेशनलिज्म कहते हैं।
बिल्कुल,
इनकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है। आप इमेजिन नहीं कर सकते, हम आपको ऐसी स्टोरियाँ दिखाएं जिसमें आपके मोबाइल निकलता है पर्स से, जेब तराशी होती है, पर्स निकल गया, मोबाइल निकल गया, आप जस्ट इमेजिन कर रहे होंगे कोई बंदा था उसने मेरा वो चोरी कर ली, लेकिन SafeCity detect करता है कि ये कितने लोग थे चौक में आए, ये कहाँ से चले, कहाँ पे इकट्ठे हुए, इसको टारगेट किसने चूज़ किया, पूरा बैक ट्रैक और फॉरवर्ड ट्रैक, ये टारगेट किसने सिलेक्ट किया कि फ़लाँ इस बंदे के पास कीमती मोबाइल है, इसका पर्स नज़र आ रहा है, इसका वैलेट नज़र आ रहा है, और निकाला किसने, और उसकी जो हरकत और सकनात है मशकूक, हम सब बंदों को मिलाते हैं।
पूरा बैक ट्रैक और सारा, ठीक है,
यही तो प्रोफेशनलिज्म है। अनयूजुअल उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसकी मखसूस हरकत और सकनात, बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
एक ही जगह के चक्कर बार बार लगाना।
एक ही चक्कर लगाना, आई कंटेक्ट वो एक दूसरे से कर रहे होते हैं, हम उनको फोकस करते हैं कि ये कहाँ क्यों देख रहा है, कोई शॉपिंग नहीं कर रहा, कोई सिगरेट नहीं ली, कोई बोतल नहीं ली, कोई ख़रीदारी नहीं की, इधर ही घूम रहा है और देख रहा है, कहाँ पे देख रहा है, जहाँ पे देख रहा है वो बंदा भी इसकी तरफ देख रहा है। ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है और हमारे बड़े highly professionals, highly qualified seniors वो ट्रेनिंग देते हैं।
बहुत खूब सर, ज़बरदस्त, qualified,
सर, प्रोग्राम के एंड में आप कोई पैगाम देना चाहें इस कैमरे के सामने?
जी बिल्कुल, मैं पैगाम देना चाहूँगा कि आपको जब कभी भी ज़रूरत हो तो आप SafeCity को वन फाइव की सर्विस ज़रूर लें, हमेशा लें। मैंने जो आपको वाक़या सुनाया उसमें दो बातें हैं, एक तो SafeCity की खिदमत, प्रोफेशनलिज्म, और दूसरी बात अगर वो ख़ातून वन फाइव पे कॉल ना करती कि मैं तो औरत हूँ, पुलिस वालों को कहाँ मिलना है, ये नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल नहीं मिलना था। लेकिन उसने जस्ट एक फ्री कॉल की और उसके पापा उसको आठ नौ घंटे बाद सेफ एंड साउंड घर मिल गए, घर पुलिस छोड़ के आई। ये भी नहीं कि हम उसको चौक में बुलाते या किसी थाने में बुलाते, उसको उसके वालिद साहब से मुलाकात करा दी और एक परेशान ख़ानदान बहुत खुश और बहुत हैप्पी हो गया।
बहुत खूब sir,
बहुत शुक्रिया सर,
Thank you,
thank you
बहुत शुक्रिया आपके वक्त
बहुत
so much sir,
का।
शुक्रिया,
Thank you so very much.
thank you.
thank you.
नाज़रीन, जैसे कि डी एस पी हबीबुल्लाह हाशमी साहब ने एक खूबसूरत वाक़या, एक इंसिडेंट, रीसेंट इंसिडेंट आपसे शेयर किया, आपको बताया कि किस तरह से पंजाब SafeCities Authority की काविश से, आपके हम पे ट्रस्ट से एक ख़ातून को उनके वालिद बिल्कुल बिल्कुल यानी थोड़े से टाइम में विद इन फ्यू आवर्स मिल गए बाहिफाजत और उनके घर तक उनको पहुंचाया गया।
Safe and sound.
पुलिस ऑफिसर ने उनको पहुंचाई। ये मुश्तरका काविश थी उस ऑफिसर की जिसने बताया। SafeCities Authority के लॉस्ट एंड फाउंड सेंटर, जिसने अब तक पाँच हज़ार से ज़ायद ये जो सेंटर है गुमशुदा अफराद को अपने प्यारों से मिलवा चुका है। आपसे सिर्फ एक एक ही दरख्वास्त है, ट्रस्ट कीजिए अपने अदारों पे, वन फाइव कॉल की अहमियत को समझिए। कोई भी आपके साथ वाक़या हो, कोई भी आपको हेल्प चाहिए, वन फाइव पे कॉल ज़रूर कीजिए, लेकिन सिर्फ ज़रूरत के तहत, गैर ज़रूरी कॉल से अवॉइड कीजिए। ये था जी हमारा ये वाला सेगमेंट। अब लेते हैं छोटा सा छोटा सा ब्रेक, उसके बाद चलेंगे अपने अगले सेगमेंट में। Stay with us.